दोस्तों India vs Australia की जो टीम है, आप लोगों को किस प्रकार से dream 11 में 1st rank वाली टीम लेकर के आना देख सकते हैं। यहाँ पे शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर ने यहाँ पे dream 11 में बहुत सारे पॉइंट्स दिए थे, जिससे आप लोग यहाँ पे लाखों रुपए जीत सकते हैं। बस आपको एक ही काम करना है कि आप लोग जब टीम बनाते हैं इन गलतियों को मत दोहराइएगा जो यहाँ पे गलती लोग करते हैं, जिसकी वजह से वो लोग वहाँ पे ड्रीम टीम में शामिल नहीं हो पाते। दोस्तों India vs Australia की ये सीरीज जो है इसमें काफ़ी सारे बदलाव होने वाले हैं। आखिरकार देख सकते हैं यहाँ पे रोहित बटालियन अब उतरने वाली है। पूरी जो वर्ल्ड कप की स्क्वाड है वही स्क्वाड आपको यहाँ पे थर्ड ओडीआई में देखने को मिलेगी, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों वही बात कर लेते हैं किन किन खिलाड़ियों को हटाया जाएगा, किन खिलाड़ियों को रखा जाएगा, कौन से नए खिलाड़ी शामिल होंगे, आप लोगों को किस खिलाड़ी, कौन से खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड साबित होंगे जो आपके लिए बेस्ट रहेंगे। वही ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कौन कौन से खिलाड़ी हैं जो आज यहाँ पे बल्लेबाजी अच्छा खासा आपको प्रदर्शन करके देंगे। क्या शुभमन गिल आज के मैच में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, जितने भी सारे आपके डाउट्स या क्वेश्चन हैं, किस प्रकार से टीम बनानी होती है, कौन सा खिलाड़ी का सिलेक्शन परसेंटेज कैसा होता है, पिछले मैच में आखिरकार इन खिलाड़ियों का सिलेक्शन परसेंटेज क्या था जिन खिलाड़ियों को कप्तान उपकप्तान का मतलब ड्रीम टीम में शामिल हुए हैं, तो पूरी यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को डिटेल मिलने वाली है। और दोस्तों आपको बता दें कि जो लोग यूट्यूब पर एक से एक के लोग हैं वहाँ पे बताते रहते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे आप लोग टीम बना करके dream 11 से लाखों करोड़ों रुपए जीत सकते हैं। बट जो लोग यहाँ पे गलतियाँ करते हैं वो लोग कभी भी dream 11 से पैसा नहीं जीत पाते हैं। तो आज दोस्तों कौन से खिलाड़ी को कप्तान बनाना है, किस खिलाड़ी को उप कप्तान बनाना है, बहुत सारे क्वेश्चन आपके जहन में होंगे। तो वहीं बात कर ले India vs Australia की dream 11 prediction team क्या होगी और कौन से ऐसे ऐसे ट्रम्प खिलाड़ी हैं जो आपके लिए, क्या शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर आज भी खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, रोहित शर्मा, विराट कोहली और वहीं बात कर ले हार्दिक पांड्या, कुलदीप यादव और उसके बाद आप लोग जानते हैं मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह, इन इन खिलाड़ियों की तो वापसी होगी। तो कौन-कौन से खिलाड़ियों को हटाया जाएगा, सब कुछ जानकारी मिलेगी दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आखिरकार पिछले मैच में आखिरकार किन किन खिलाड़ियों को ड्रीम टीम में शामिल होने का मौका मिला था और उन खिलाड़ियों का सिलेक्शन परसेंटेज क्या था। तो दोस्तों आप लोग जब भी कोई टीम बनाए तो भगवान का नाम ले, सच्चे मन से, सच्ची श्रद्धा से, जिस भी भगवान को आप मानते हैं उनका नाम लेकर के ही आप लोग टीम बनाइएगा, तभी आप लोगों को सफलता मिलेगी। जब तक आप लोग भगवान का नाम नहीं लेंगे तब तक आप लोगों के जीवन में दुखों का पहाड़ टूटता रहेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं शुभमन गिल, शुभमन गिल इस टीम में दोस्तों कप्तान बने थे जो कि 104 रन मारे थे। वहीं श्रेयस अय्यर ने यहाँ पे दोस्तों 105 रन मारे थे। फिर आखिरकार क्यों श्रेयस अय्यर जब ज़्यादा रन एक बनाए हैं तो इनको कप्तान क्यों नहीं बनाया गया, वाइस कैप्टन का दर्जा क्यों मिला? तो दोस्तों काफ़ी चीज़ें होती हैं, आपको पता है कि बल्लेबाजी से ही आपका काम चलने वाला नहीं है, तो आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना हो जो कि मैं बता रहा हूँ।
दिखाता हूँ आपको शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर ने किस प्रकार से बल्लेबाजी की है। और देख सकते हैं यहाँ पे शुभमन गिल ने 104 रन बनाए थे, पचासी परसेंट सिलेक्शन रेट था, हाई सिलेक्शन रेट था, सभी लोगों ने कप्तान बनाया था, देख सकते हैं। और इनके पॉइंट्स की बात करें तो घोषित यहाँ पे देख सकते हैं चार पॉइंट्स मिले, 104 रन बनाए तो 104 पॉइंट्स मिल गए। वहीं पे चार मतलब चौका जो मारे गए हैं, छह चौका उसके चार छह पॉइंट्स मिले और यहाँ पे छक्के चार मारे थे तो उसके लिए आठ पॉइंट्स मिल गए। वह स्ट्राइक रेट के लिए दो पॉइंट्स इनको मिल गए और देख सकते हैं यहाँ पे तीस पचास सौ बनाने के लिए आठ पॉइंट्स मिल जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने देखा है सौ मतलब हंड्रेड मारने के आठ पॉइंट्स मिल गए शुभमन गिल को। वहीं आप बात कर लेते हैं कि आखिरकार इनको कप्तान क्यों बनाया गया, कम रन बनाते हुए भी इन्होंने एक कैच पकड़ा है, इसके लिए इनको आठ पॉइंट मिल गए अलग से कैच पकड़ने के लिए। हो सकता है श्रेयस अय्यर ने कैच ना पकड़ा हो जिसकी वजह से शुभमन गिल को यहाँ पे कप्तान बना दिया गया। तो इनके टोटल एक से चालीस पॉइंट्स हो जाते, कितने हो गए थे, एक सौ चालीस पॉइंट हो गए थे। चलिए अब वहीं पे दिखा देते हैं आपको श्रेयस अय्यर ने आखिरकार इन्होंने क्या गलती की है, ज़्यादा रन बनाने के बाद भी इनको वाइस कैप्टन बनाया गया। तो देख सकते हैं यहाँ पे श्रेयस अय्यर के बारे में बात करने वाले हैं कि श्रेयस अय्यर का देख सकते सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी लो था, नो डाउट शुभमन गिल का पचासी परसेंट और इनका उनतीस दशमलव तेईस परसेंट सिलेक्शन रेट है। फिर भी इनको उप कप्तान की जगह मिली, ज़्यादा रन बनाए तो इनको कप्तान होना चाहिए आपके हिसाब से और सभी के हिसाब से। देखिए कि यहाँ पे घोषित हुए प्लेयर उसका चार पॉइंट्स मिल गए और उसके बाद यहाँ पे 105 रन बनाए शुभमन गिल ने 104 रन बनाए थे, इन्होंने देखिए 105 पॉइंट्स इनको मिल गए। वहीं जो 11 चौके मारे तो उसका 11 पॉइंट्स मिल गए। उसके बाद तीन छक्के मारे तो उसका तीन मतलब एक छक्के का दो पॉइंट्स मिल जाता है, तो इनको यहाँ पे छः पॉइंट्स अलग से मिल गए। स्ट्राइक रेट के लिए दो पॉइंट्स मिल गए और हंड्रेड बनाने के लिए यहाँ पे पच आठ पॉइंट मिल गए। अगर हंड्रेड बनाता है तो उसको आठ पॉइंट मिलते हैं। और दोस्तों वहीं पे बात कर लेते हैं, देखिएगा इनका ये दोस्तों यहाँ पे एक गलती कर दे कि इन्होंने कोई भी कैच नहीं पकड़ा है। श्रेयस अय्यर ने क्या किया, एक भी कैच नहीं पकड़ा, शुभमन गिल ने एक कैच पकड़ा था। तो दोस्तों आप लोगों को इन बातों को ध्यान रखना कि आखिरकार कौन सा खिलाड़ी फील्डिंग में भी आपको पॉइंट्स लेकर के देता है, कौन सा खिलाड़ी नहीं देता है। इन सभी चीज़ों की वजह से श्रेयस अय्यर ज़्यादा रन बनाते हुए भी ड्रीम टीम में कप्तान नहीं बन पाए। तो आखिरकार यही सब गलतियां होती हैं जिसकी वजह से ये कप्तान उप कप्तान का डिसीजन होता है। आपको एक एक पॉइंट मतलब बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है, जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा, तो एक एक पॉइंट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों अब एक बहुत ही आपको पॉइंट बता रहे हैं कि इस तरह की गलतियां कोई नहीं करता है। दोस्तों रिस्क कितना बड़ा लिया गया था इस टीम में, जो टीम बे बनाई गई है बहुत भारी भयंकर रिस्क लिया गया। यहाँ पे आपको इंडियन बॉलर एक भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, ना तो यहाँ पे मोहम्मद शमी दिख रहे हैं, ना तो यहाँ पे दोस्तों जो प्रसिद्ध कृष्णा दिख रहे हैं, कोई भी जितने भी बॉलर हैं वो यहाँ पे आपको खेलते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। क्यों नहीं दिखाई दे रहे हैं, उसका यही रीजन है, ना तो आर अश्विन दिखाई दे रहे हैं, आर अश्विन तो ऑलराउंडर पर हैं, बट यहाँ पे जो भी बॉलर लिए गए थे इंडिया के एक भी बॉलर नहीं है। आप लोग चार चार बॉलर लेकर घूमते हुए फिर भी यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कोई भी यहाँ पे इंडियन बॉलर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलियन दो बॉलर रखे गए हैं। दो बॉलर्स को ड्रीम टीम में जगह मिली। तो आखिरकार क्या क्या वजह थी जिसकी वजह से इंडियन बॉलर्स को नहीं रखा गया, आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों वही बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन बल्लेबाजों को आखिरकार खेलने का इसमें ड्रीम टीम में शामिल क्यों नहीं हो पाए, उनका क्या वजह थी जिसकी वजह से ये लोग इस टीम में नहीं आ पाए हैं। तो डेविड वार्नर को लिया गया क्योंकि डेविड वार्नर ने चौवन रन बनाए हैं लगभग लगभग। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे पिच अच्छी थी और बैटिंग पिच है, इस वजह से यहाँ पे आप लोगों को इसलिए बैटिंग पिच, बॉलिंग पिच या दोस्तों बैलेंस पिच में यही अंतर होता है। बैलेंस पिच होती है तो दोनों टीम के तरफ से दो खिलाड़ी बराबर लिए जाते हैं। जब भी बैटिंग पिच होती है तो उसमें जो पहली पारी करती है उसके लिए बहुत ज़्यादा एडवांटेज हो गई थी। मतलब अपने यहाँ पे एक तो Indian players Indian home ground में और बैटिंग पिच, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंडियन प्लेयर्स को यहाँ पे एडवांटेज मिली और उन्होंने भर भर के रन बनाए। देख सकते हैं के एल राहुल, ईशान किशन, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, आर अश्विन जैसे सभी यहाँ पे आठ सात खिलाड़ी मतलब इंडियन टीम के शामिल हो गए। वही बात कर लेते हैं, अगर ऑस्ट्रेलियन बल्लेबाज तो सिर्फ और सिर्फ डेविड वार्नर और कैमरॉन ग्रीन को ही लिया गया था। और दोस्तों अब बता दें कि आखिरकार यहाँ पे बॉलर्स को क्यों नहीं लिया गया है, जो इंडियन बॉलर हैं उनको क्यों नहीं लिया गया। उनको इसलिए नहीं लिया गया है क्योंकि ऑस्ट्रेलियन गेंदबाज जो है उन्होंने तो मतलब इंडिया के खिलाफ में विकेट चटकाए, उनको पॉइंट्स मिल गए। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि देख सकते हैं इंडियन बॉलर जब यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन को तो भी आउट किया, उनको भी पॉइंट मिलना चाहिए, मगर वो जल्दी आउट हो गए, ओवर उनके कम थे, इस वजह से उनको पॉइंट्स इतने नहीं मिले कि यहाँ पे वो लोग आ सकते। आखिरकार दिखाते हैं कि इंडियन बॉलर के कितने पॉइंट थे और ऑस्ट्रेलियन बॉलर के। चलिए अब आपको ले चलते हैं स्कोर कार्ड पे, तो कितना कितना स्कोर था वहां पे दिखाते हैं आपको। देखिएगा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं शुभमन गिल की बात करें दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं शुभमन गिल अपने यहाँ पे जो कप्तान बने थे ड्रीम टीम में और इनका सिलेक्शन रेट काफी हाई था, पचासी परसेंट, एक सौ चालीस पॉइंट दिए। दोस्तों श्रेयस अय्यर का पॉइंट्स वहीं पे घट गए जब इन्होंने एक कैच नहीं पकड़ा, एक सौ छत्तीस पॉइंट, जिसकी वजह से इनको वाइस कैप्टन, अगर इन्होंने रन ज़्यादा बनाए तो इनको कप्तान बनना चाहिए तो मगर इन्होंने कैच नहीं लिया, जिसकी वजह से इनका सिलेक्शन परसेंटेज मतलब पॉइंट्स ड्रीम टीम में कम हो गया। और दोस्तों शुभमन गिल की बात करें कप्तानी के लिए इनको अट्ठाईस दशमलव सत्रह परसेंट लोगों ने चुना था। वहीं वाइस कैप्टन के लिए बात करें तो दस दशमलव उनसठ परसेंट लोगों ने चुना था इनको टीम में। और श्रेयस अय्यर का काफ़ी कम सिलेक्शन रेट था कप्तानी और उप कप्तानी के लिए, मगर इनको फिर भी चांस मिला। तीन दशमलव अठारह परसेंट लोग इनको अपनी कप्तानी में रखते थे श्रेयस अय्यर को, और दो दशमलव पचासी परसेंट लोग इनको वाइस कैप्टन चुनना चाहते थे। वहीं बात कर लेते हैं रविंद्र जडेजा, जो कि तीसरे नंबर पे हाई हाईएस्ट पॉइंट्स देने वाले खिलाड़ी हैं। इन्होंने रविंद्र जडेजा ने 115 पॉइंट्स दिए हैं, देख सकते हैं पचहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेट था। कितना था? पचहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेट था। और इनके देख लेते हैं इनको कप्तान उप कप्तान के लिए कितना सिलेक्शन परसेंटेज था। देखिए ये कप्तान के लिए, ये वाइस कैप्टन के लिए।
रविंद्र जडेजा को तीन दशमलव सड़सठ परसेंट लोग अपने टीम में कप्तान बनाना चाहते थे और पाँच दशमलव साठ परसेंट लोग उप कप्तान बनाना चाहते थे। तो आपने देखा तीसरे हाईएस्ट स्कोरिंग जो ड्रीम टीम में पॉइंट्स देने वाले खिलाड़ी रविंद्र जडेजा थे। और दोस्तों वही बात कर लेते हैं आर अश्विन की। आर अश्विन को देख सकते हैं यहाँ पे एक से ग्यारह पॉइंट्स मिले। कितने मिले? एक सौ ग्यारह। और इनका सिलेक्शन रेट सत्ताईस परसेंट मात्र इनका सिलेक्शन रेट था, काफी कम सिलेक्शन रेट था, फिर भी इनको टीम में ड्रीम टीम में चौथे सबसे स्कोर करने वाले देख सकते हैं। इनके कप्तानी कप्तानी के लिए अगर सिलेक्शन परसेंटेज की बात की जाए तो एक दशमलव पंद्रह परसेंट लोग इनको अपने टीम में कप्तान बनाना चाहते थे आर अश्विन को। और वाइस कैप्टन की बात करें तो एक दशमलव तिहत्तर परसेंट लोग इनको उप कप्तान बनाना चाहते थे। तो दोस्तों समझ सकते हैं कि आप लोग किस प्रकार से हाई सिलेक्शन परसेंटेज वाले खिलाड़ी के नाम से आप लोग ड्रीम टीम बनाते हैं, जिसकी वजह से आप लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं। और आपने कौन कौन से खिलाड़ी को अपने टीम में शामिल किया या नहीं शामिल किया वो भी कमेंट करके बताइएगा। सूर्य कुमार यादव देख सकते हैं एक सौ चार पॉइंट दिए, इनको चौवालीस दशमलव चौदह परसेंट सिलेक्शन रेट था, काफ़ी यहाँ पे इनका कम सिलेक्शन रेट था और इनको लोग भी कप्तान कप्तान काफ़ी कम बना रहे थे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों और भी खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन परसेंटेज दिखाते हैं। एस अबॉट है जो कि ऑस्ट्रेलियन गेंदबाज, इनका तेईस परसेंट सिलेक्शन रेट था, पंचानवे पॉइंट्स दिए। और वहीं कैमरान ग्रीन का अठहत्तर पॉइंट्स दिए, अड़सठ दशमलव अट्ठावन परसेंट इन्होंने सिलेक्शन रेट था। डेविड वार्नर की बात करें तो चौहत्तर परसेंट इनका यहाँ पे पॉइंट्स दिए थे ड्रीम टीम में। और अगर बात कर लें इनका सिलेक्शन रेट चौहत्तर दशमलव इकतीस परसेंट। के एल राहुल का सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा था, पचासी परसेंट, और यहाँ पे तिहत्तर पॉइंट्स दिए। वहीं जोश हेजलवुड अड़तालीस परसेंट सिलेक्शन रेट था, अट्ठावन पॉइंट्स दिए। तो दोस्तों आपने देखा किस प्रकार से खिलाड़ियों का चुनाव किया जाता है। और दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा ये, और आप लोग जरूर इस प्रकार से देख करके ही टीम बनाइएगा, आपके लिए बहुत ही बेस्ट बेनिफिट होने वाला है। और दोस्तों आप लोग जो भी बड़े-बड़े यूट्यूबर बताते हैं या भी जो भी dream 11 के स्पेशलिस्ट बनते हैं उनके देख सकते हैं क्या वो लोग बताते हैं, और वो लोग भी बार-बार बताते हैं, फिर भी ड्रीम टीम में आप लोग 1st rank नहीं ला पाते हैं। तो मिलते हैं फिर आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।